जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 मार्च और 20 मार्च 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग आपकी दिनचर्या को परिवर्तित करेंगे, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में हम यहाँ बात करने वाले हैं। फिर वो आपकी शिक्षा हो, आपका प्रेम जीवन, आपका कार्य क्षेत्र, आपकी नौकरी, व्यापार, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की बात कर लेते हैं, क्या योग बनेंगे ये जान लेते हैं। जो 19 मार्च का दिन है, ये शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है और शुक्रवार का दिन है। इस दिन कृतिका नक्षत्र रहेगा और विष्कम्भ नाम का योग बनेगा दोपहर एक बारह बजे तक। उसके बाद प्रीति नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति वृषभ राशि में है, जहां राहु विराजमान है, तो चंद्र और राहु की युति हो रही है। अब चंद्रमा राहु के साथ हैं तो चंद्रमा पीड़ित होंगे कहीं ना कहीं थोड़े। अब सूर्य मीन राशि में है और शुक्र भी मीन राशि में बैठे हुए हैं। इस दिन रवि योग भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक। 20 मार्च का दिन शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि पूर्ण रात्रि तक। रोहिणी नक्षत्र, प्रीति नाम का योग 12 बजे तक, उसके बाद आयुष्मान नाम का योग और इसके अलावा जो चार महान योग होते हैं, सिद्ध योग होते हैं, वो योग इस दिन बन रहे हैं। एक तो अमृत सिद्धि योग बनेगा, द्विपुष्कर योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, रवि योग बनेगा। अब जिस दिन ये चार योग इकट्ठे बनते हैं वो दिन अपने आप में एक खास दिन हो जाता है, सिद्ध दिन माना जा सकता है। वो बहुत ही उत्तम दिन उपाय के लिए, व्यापार के लिए, कार्य के लिए, हर चीज़ के लिए। और चंद्रमा भी राशि बदल चुके, चंद्रमा भी सुबह छः बजकर नौ मिनट पर वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में आ चुके, तो राहु और चंद्र की युति भी खत्म हो चुकी, तो उसका भी अब प्रभाव देखने को मिलेगा। तो सिंह राशि के लोगों पर किस तरह से ये प्रभाव होने वाला है? सिंह राशि के लोगों के लिए ये जो 19 मार्च का दिन है, ये स्वास्थ्य का तो आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। चंद्र और राहु की युति है तो स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती है, तो स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सतर्क रहें। खासतौर से कुछ रक्त संबंधी परेशानियां, बीपी की परेशानियां, तो ऐसी चीज़ें थोड़ा परेशान कर सकती हैं। लेकिन अगर बाकी सभी चीज़ों में हम इस दिन को देखें तो कुछ नया सीखने को मिलेगा। कुछ अगर कोई व्यक्ति का आपको कुछ बातें बताता है उसको ध्यानपूर्वक सुने, क्योंकि कुछ नया सीखना आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि ज़िंदगी देखिए हमेशा हमें हर मोड़ पर कुछ ना कुछ नई सीख देती है और हम सीखते रहते हैं तभी हम जीवन में आगे बढ़ते हैं। और इसीलिए हम जीवन की हर चुनौती को डट कर सामना कर पाते हैं, क्योंकि चुनौती भी हमें कुछ नया सिखाती है। तो ऐसी ही ये दिन आपके लिए रहने वाला है, लेकिन फिर भी आपका सौभाग्य आपके साथ होगा। आप अपने लक्ष्यों को, चाहे वो कठिन ही क्यों ना हो, उनको आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। कामकाजी जीवन आपका ठीक ठाक चलेगा। अगर आप दुकानदारी करते हैं तो दुकानदारी के लिए ये दिन काफ़ी बेहतरीन रहेगा। पूरा दिन अच्छे से बीतेगा। बीच बीच में आलस ज़रूर आ सकता है, थकान का अनुभव हो सकती है, लेकिन फिर भी आप अच्छे से अपने काम पर समय बिता पाएंगे। आ, आपने सपने देखे हैं और उन सपनों को पूरा करना चाहते हैं, तो सपनों को पाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है दृढ़ इच्छा शक्ति। जब तक आप अपने अंदर दृढ़ इच्छा शक्ति नहीं रखेंगे तब तक आप अपने काम में कामयाब नहीं हो पाएंगे। आपकी ऊर्जा शक्ति इसमें काम आएगी, तो अपनी जो एनर्जी है उसको इकट्ठा करें और अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ जाएं, बस तभी आप आसमान को छू पाएंगे। और ख़ास तौर से वो लोग जो अभी करियर को लेकर पहल कर रहे हैं, जिन्होंने अभी अपने करियर की सिर्फ शुरुआत की है, उन्हें बहुत आगे तक जाना है, इसलिए ज़्यादा ध्यान आपको अपने कामकाज पर रखना है, तभी आप आसमान को छू पाएंगे। अब जो पहले से ही कार्यक्षेत्र से जुड़े हैं, व्यापार से जुड़े हैं और अपने लाभ को और अधिक बढ़ाना चाहते हैं, तो इस दिशा में भरपूर कोशिश करें। 20 मार्च के दिन बहुत उत्तम दिन है। कोई भी कार्य करना है, इन्वेस्टमेंट करना है, कुछ खरीदारी करनी है, तो ये दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो भी आप कर सकते हैं, डील आपको लेनी है, उसके लिए आप जो भी कर सकते हैं वो कीजिए आप, क्योंकि सही समय पर किया गया प्रयास हमेशा लाभ देता है। इस चीज़ को याद रखें। खुशियों के साथ इस 20 मार्च की शुरुआत होगी आपके लिए। नौकरी पेशा लोगों को तरक्की मिलने के योग बनेंगे। जो इस राशि के व्यापारी हैं, व्यवसायी हैं, उनके व्यवसाय में, उनके व्यापार में बढ़ोतरी होनी संभव है। आपको अपने कामकाज में बढ़त देखने को मिलेगी। आपकी वित्तीय स्थिति में सुधार होगा, आय में वृद्धि होगी और आय में मजबूती के संकेत नजर आएंगे। तो धन के लिहाज से भी ये दिन अच्छे हैं। अब देखिए, जैसे नाम है द्विपुष्कर योग, यानी कि दो गुना वृद्धि कराने वाला, सर्वार्थ सिद्धि, सभी कामों में सिद्धता दिलाने वाला, अमृत सिद्धि, रवि योग। तो जब ऐसे योग जिस दिन भी बन जाएं तो वो सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है। उपाय करना चाहते हैं, नौकरी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कहीं एडमिशन लेना है उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इस दिन करें। कहीं ज़मीन के ज़मीन की खरीद फरोख्त करना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, तो ये दिन सबसे सर्वश्रेष्ठ दिन आपके लिए साबित हो सकता है।
आय में मजबूती रहेगी। पारिवारिक जीवन की बात की जाए, पारिवारिक वातावरण बड़ा अच्छा रहेगा, परिवार में खुशियां रहेंगी। आप अपने परिवार के साथ किसी तीर्थ पर भी जा सकते हैं। अब हो सकता है तीर्थ एक ही दिन का हो या मंदिर में कहीं दर्शन करने के लिए जा सकते हैं। और आप दान धर्म के कामों में शामिल भी हो सकते हैं, तो उसके लिहाज से भी मन में शांति देने वाला ये दिन रहेगा। दोस्तों के साथ, शुभ चिंतकों के साथ शाम का समय मस्ती में गुजरेगा। मौज मस्ती का भी समय आपके लिए ये रहेगा। अब जी अगर हम आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो देखिए, आपका पार्टनर चाहेगा आपकी अटेंशन और आपको वो देनी चाहिए। अगर किसी कारणवश आप उनको समय नहीं दे पा रहे हैं तो नाराज़गी हो सकती है, तकरार बढ़ सकती है दोनों में। तो अपने इस क्लेश को कम करें, अपने पार्टनर को सही वक्त दें। वक्त नहीं मिल पाता है तो फ़ोन पर ही आप बात कर सकते हैं। और अगर आपकी न्यूली मैरिड हैं, आप अभी शादी हुई है, तो आपको ज़्यादा ज़रूरत है अटेंशन देने की, तो इस कार्य को ज़रूर करें। स्वास्थ्य की दृष्टि से इन दो दिनों को देखा जाए तो छोटी मोटी परेशानी दिख रही है, वैसे कोई ज़्यादा बड़ी परेशानी नहीं है, लेकिन आप वाहन चलाते समय 19 मार्च को ध्यान रखें। हालांकि वाहन चलाते समय हमेशा ध्यान रखना चाहिए, यातायात के सभी नियमों का पालन करना चाहिए और अपनी भावनाओं का भी ध्यान रखें। ज़्यादा भावुक ना हो किसी भी बात को लेकर पारिवारिक जीवन में, क्योंकि ज़्यादा भावुकता आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है, तो ज़्यादा भावुक ना हो। बाकी तो समय जो है वो आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। अब उपायों की बात कर लेते हैं। इन दो दिनों में आपको उपाय क्या करना चाहिए, तो आप दान धर्म के कामों में शामिल होंगे, ये आपके लिए सब सर्वश्रेष्ठ होगा। 20 मार्च का दिन दान पुण्य करने के लिए भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जय माता।